अल्ताफ अंसारी समाजवादी पार्टी सदस्य राष्ट्रिय कार्यकारिनी पूर्व प्रत्याशी का कहना है कि लोग बाहर ना निकले और ना फालतु कहीं जाए और उन्होंने यह भी कहा कि कोरोना वायरस हमारे पूरे देश में महामारी की तरह फैल रही है इसको हमें हराना है और जब कोई जरूरत हो तभी घर से बाहर निकले या बिना फालतु का बाहर ना निकले और एक दूसरे के पास एक मीटर की दूरी बना कर रहा है और वहाँ पर ज्यादा भीर ना लगाए ना एक दूसरे के पास रहे आप सब घरों में रहे हैं और उन्होंने ये भी कहा कि जब घर से बाहर निकले हैं तो माक्स लगा कर अवश्य बाहर निकले क्योंकि आपकी सेफटी आपकी भलाई है क्रोना वाइरस के बीमारी न फैले इसके सवाल पर लोग अधिकतर इस बात को मान रहा हैं और घरों में भी बने हुए हैं मगर जो रोज कमाने वाला खाने वाला वह इस तरह के लोग बहुत इस देश में बहुत बनी तादाद है आवा तादाद कहीं न कहीं लाचारी से भूपमरी से अपने बच्छों बेचेहों की तरफ ताक के सड़कों की तरफ ताकना सुन करते हैं जो उत्तर प्रदेश की सरकार और देश की सरकार हम लोग कभी स्यासी बात तो जो वक्त आएगा तो कर रहेंगे मगर कभी कभा हम लोग तंग जुमले में और पूरे देश और प्रदेश की जनता इनको जुमले बास कहते थी आज वह जुमला कहीं न कहीं दूर और नस्दी सब्सक्राइब कोई जानकर या सौखिया घूमने की पोशिस नहीं कर रहा है जो लोग इदर फसे हुए रात्ते में उनके लिए प्रसासर के लिए कि इलाव है कि नहीं है देखें यह आपका सवाल बिल्कुल जायज है और इस सवाल पर भारत के प्रदान मंत्री जी को बहुत गबेटा से सोचना चाहिए मगर बालत के प्रदान मंत्री जी हमेस्ट तुगलकी फर्मान जारी करते हैं मैं आपके चैनल के माध्यम से बालत के प्रदान मंत्री जी को यह बात कहना चाहता हूं कि जब देश में बला संकत आता है तो देश की सभी गाजनेतिक दल और सरुदरी दल